तो रेंज करो, मेरे बच्चों मेरे पास एक लड़का आथा था कादिर करके, मैं आपको दो ही मिनिट बस कहानी बता रहा हूँ फिर उसका सवाल पर आऊँगा, अभी भी है वो बच्चा, और कादिर खानवान कुछ नम होगा आगे मुसलिम बच्चा था वो, मैं बढ़ाता मैं जैसे क्लास में घुसरा था, वो मुझे वहीं पर मिल गया, मैं उसकी साइकल को देखके हरान रहे गया, क्योंकि आज के टाइम में एटलस साइकल वो भी पुरानी खचेडा सी साइकल पर कोई नहीं आता, क्योंकि हर आदमी माबाप की कमाई पर जी रहा है, और माबाप की कमाई को अपनी कमाई समझ की अपनी उकाद को उपर उठा लेता है, तो बहुत क्या, मतलब मैंने आज तक उसी बच्चे को देखा है, या इकाद कोई और बच्चा होगा, नहीं तो 99.99% स्टूडेंट ऐसा मिला है, जो अपनी तोहिन समझता है साइकल पर कोचिंग पर जाने में मुखरजी नगर, तो यार मैंने उस बच्चे को देखा और वो बच्चा बड़ा गैनिये सी स्तीती में था, सुबह का बैस था आठ होजे, मैं भी वहीं पर पहुंचा, तो बच्चे को देखा है, यार देखके मेरे को बड़ा बुरा सा महसूस हुआ गया रही, बच्चा तो सच में कोई न कोई दिक्कत में हैं तभी इतनी cycle पारा और दाउग वाक से हैं और बच्चा थोड़ा सा बलब साफ सुंदर शा दिखा भी नहीं रह ता हूँ साफ सुंदर का मतलब लफ भी नहीं और चाचाता हूँ अगरा जो होते उन्होंने मुझे पाला पूसा है तो अब मैं अपने भाई को छोटे भाई को दिल्ली लेके आ गया हूँ मुखरजीनेगर तो अब मैं खुद कोचिंग कर रहा हूँ और छोटे भाई को स्कूल में पढ़ा रहा हूँ वो कर जीने कर में तो खर्चा पानी कैसे चलता है तो सर एक रुपे के कोई मदद नहीं करता तो सुबह उठके मैं अगबार बाठ के आता हूँ और पूरे दिन मैं सफेधी करता हूँ सफेधी जो मजदूरी होती ने पेंट वेंट वाला काम ये काम करता हूँ और ये काम करके फिर मैं इतना धन दान्ने जुटाता हूँ मजदूरी वगरा करके या बाकी सारा काम करके कि मेरे पास इतना पैसा आ जाता है कि मैं खुद की रोटी खा लेता हूँ और आपकी फीस बर्दी मैंने और अपने भाई को भी स्कूल पढ़ा रहा हूँ और साइकल प्रहा रहा हूँ मैंने यार बड़ा मैं उस चीज में बड़ा ही परेसान हुआ क्यार इतना कस्ट भी किसी को क्यों दे भगवान अगर कोई बचा पढ़ना चाहरा है फिर हमने उसको एक दूसरा ट्रेक दिया कि पढ़ाई के साथ साथ ये काम मत कर दूसरे तरीके से हम तुझे कहीं न कहीं हेल्प कराएंगे तो ये काम करता रहे पढ़ाई से रिलेटेडी मेरे प्यारे बच्चो उस दिन मैंने एक चीज ये सीखी कि अगर आप गरीब हैं अगर आप गरीब हैं और आप पढ़ना चाहते हैं तो आप ये बहाना नहीं बना सकते कि मैं गरीब हूँ इसलिए मैं चोरी करके पढ़ूँगा क्योंकि मैं गरीब हूँ